अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज की वीडियो में हमने YouTube का बैनर बनाना सीखना है। आप लोगों ने काफ़ी ने रिक्वेस्ट की थी कि सर उसके साइज़ भी बता दें, क्योंकि लास्ट वीक हमने Facebook का बैनर बनाना सीखा था और अगर आपने वो देखना है कि वो किस तरह हम साइज़ लगाते हैं जो एक्यूरेट इस वक्त पेज के ऊपर लग जाता है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है या इधर आई बटन आता होगा, वहाँ पर भी आप जाकर क्लिक करके देख सकते हैं। चलें जी, आज हमने करना है YouTube banner. सबसे पहले मैं साइज़ लगाना बताऊँगा आपको, और मेरे पास एक टेम्पलेट है, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वो डाउनलोड करके भी यूज़ कर सकते हैं। ओके जी, मेरे पास Photoshop ओपन है और यहाँ पर ओपन पे हम क्लिक करके मेरे पास वाई टी बैनर नाम का एक टेम्पलेट है, ये आपको भी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक होगा। तो जैसे ओपन करेंगे ना, मैं थोड़ा सा इसका जो है डिफ़ॉल्ट यहाँ पर राइट क्लिक करके बैकग्राउंड थोड़ा लाइट ग्रे कर लेता हूँ ताकि आपको डिफरेंस फील हो कि साइज़ कहाँ पे लगा हुआ है और पीछे बैकग्राउंड कैसा है हमारे आर्ट बोर्ड के बैक जो पीछे बैक है। ओके जी, इसका जो मेन इमेज साइज़ होता है ये तीन चार डिवाइसेस के लिए होता है। सबसे पहले टीवी के लिए आपको दिख रहा होगा जो मेन साइज़ आपको गूगल भी बता रहा होता है कि two five six zero by one four four zero आपने साइज़ लेना है। उसके बाद डेस्कटॉप के लिए होता है जो कि मैक्स साइज़ होता है आपके डेस्कटॉप का, उसके लिए हम यहाँ तक जा सकते हैं। टू फाइव सिक्स ज़ीरो विड्थ है और फोर ट्वेंटी थ्री इसकी हाइट होगी, यानी ये फुल आपका पच्चीस साठ पे पिक्सल्स पे ये डिवाइड हो जाएगा। उसके बाद हम टैबलेट के लिए डिज़ाइन करते हैं कि आपका जो कंटेंट है वो टैबलेट तक सही रहे, तो वो अठारह पचपन ज़रब चार सौ तेईस पिक्सल्स, और आप कह रहे हैं मोबाइल और डेस्कटॉप के दोनों के लिए परफेक्ट कंटेंट हो, तो हम अपना जो सेफ जोन है, मसलन जो आप अपना कंटेंट जिस जगह पर रखना चाहते हैं कि वो सेफली दोनों डिवाइसेस पे दिखे, चाहे डेस्कटॉप है, चाहे छोटी डिवाइस पे हम देख रहे हैं, चाहे लैपटॉप पे देख रहे हैं, चाहे वाइड स्क्रीन पे देख रहे हैं, यानी कि आपका सारी चीज़ें उस फ्रेम के अंदर परफेक्ट दिखें। अगर चीज़ें साइडों से कट भी जाती हैं, बैकग्राउंड थोड़ा कट भी जाता है, तो आपका टेक्स्ट सही रहे, जो आप दिखाना चाहते हैं वो सही रहे। तो पंद्रह सौ छियालीस ज़रब चार सौ तेईस आपके पास ये साइज़ है, one five four six by four two three. अगर आप चाहते हैं कि इस पूरे को डिज़ाइन करना है तो भी ठीक है, और हम two five six zero by four two three को भी हम डिज़ाइन कर सकते हैं। मैं इस टेम्पलेट को ही यूज़ करके आगे करूँगा, और यहाँ पर मेरे पास जो है कंट्रोल आर प्रेस करूँगा कीबोर्ड से, और यहाँ पर रूलर निकाल के मैं इधर एक लगाऊंगा। ठीक है, ये देखिए मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ, और जूम करने के बाद बिल्कुल परफेक्ट जगह पर यहाँ पर लगाया है मैंने, और नीचे भी इसी तरीके से हम यहाँ पर लगा सकते हैं, ये रहे। ठीक है, इसका दूसरा तरीका ये है कि अगर आपके पास ये गाइड सही नहीं बैठ रही, all you have to do is to take a rectangle. आप क्लिक करें रेक्टेंगल टूल सेलेक्ट करके two five six zero by four two three enter press कर दें। ठीक है, अब जो भी कलर का आपके सामने बॉक्स आएगा, आप अगर कलर चेंज करना चाहते हैं डबल क्लिक करें, यहाँ पर कलर ले लें फिलहाल।
और यहाँ से सेलेक्ट ऑल, ठीक है, हम Photoshop में काम कर रहे हैं ये मैं आपको बता दूँ। और यहाँ से मूव टूल सेलेक्ट करेंगे और सिलेक्शन टूल भी कहते हैं वैसे इसे हम। यहाँ पर क्लिक करके हम ये इसको सेंटर में ले आएंगे और आप देख सकते हैं कि हमने बिल्कुल एक्यूरेट किस्म के वो लगाए थे। अच्छा जी, अब यहाँ पर तो हमारे बन गया। अब हमें बाकी चीज़ें नहीं चाहिए, हमें सिर्फ साइजेस के गाइड्स लगा लेते हैं जहाँ जहाँ पर साइज़। हम थोड़ी ओपेसिटी डाउन करेंगे और यहाँ पर हम सेफ लगा लेते हैं, एक ये मोबाइल के लिए और एक हम ये लगा लेंगे, यानी मोबाइल और डेस्कटॉप दोनों हम कवर कर रहे हैं। इस एरिया पे बैकग्राउंड आएगा पर ज़रूरी टेक्स्ट या लोगो वगैरह नहीं आएगा, ठीक है। और ये रहा। अब इसके बाद ही हम अपना क्रॉप टूल लेते हैं और ऑल्ट का बटन प्रेस करके हम सिर्फ इस बॉक्स तक ले आते हैं और एंटर प्रेस कर देते हैं। ये रहा जी हमारा साइज़ और इस साइज़ के ऊपर जी हमने अपना डिज़ाइन करना है। बाकी टीवी के लिए अगर आप करना चाहते हैं कि आपकी डिवाइस जो टीवी पे आपका चैनल अगर कोई रिव्यू करे तो फिर वहाँ पर पूरा कवर दिखता, ठीक है, चैनल का पूरा कवर दिखता है। लेकिन ये है कि मोस्टली ये वाला ही टेक्स्ट या आपका साइज़ जो है मैंने आपको बताया वो दिख रहा होता है, ठीक है जी। चलें अब डिज़ाइन हम स्टार्ट करते हैं। सो यहाँ से मैं बैकग्राउंड का कलर जो है वो वाइट ले रहा हूँ बेसिकली, और ज़रा ब्राइट ब्राइट लगता है। और ये मैं डार्क ग्रे कर लेता हूँ। अब मुझे मीडियम ग्रे एक्चुअली कर लेते हैं ताकि मुझे फ़र्क दिख रहा है, क्योंकि लाइट ग्रे में वो बड़ा अजीब सा लग रहा था। सो हम यहाँ से अब रेक्टेंगल लेते हैं, ठीक है जी। एक रेक्टेंगल ले लिया है और यहाँ पर हम इसकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो चेंज करेंगे टू समथिंग लाइक, जो भी कलर आपको पसंद है वो हम सेलेक्ट कर सकते हैं। I will go with the yellow one maybe. यहाँ से मजेंटा हंड्रेड येलो और मजेंटा हम कर लेते हैं इसमें थर्टी ऐड और ओके प्रेस कर देते हैं, ठीक है जी। इसका जो स्ट्रोक है वो हम नील करेंगे, यानी स्ट्रोक बंद कर देंगे। और ये आपके सामने जो इसका एक बॉक्स रखा है, यानी जो रेक्टेंगल रखा है, कंट्रोल टी प्रेस करके हम यहाँ पर इसको यू लगा देंगे, ठीक है जी। अब ये देखें, आपने गौर करना है कि हमने ये जो बार्स हैं, ये जो गाइड्स लगाई हैं, इसके दरमियान दरमियान रह के हमने अपना कंटेंट रखना है और इसके अंदर ही अपने सारी चीज़ें जो आपने ऐड करनी है इसी रखें हैं। तो अब मैं यहाँ पे एक फ़ोटो के लिए फ्रेम ऐड करते हैं। सो हम यहाँ से लिप्स टूल ले लेते हैं और एक सर्कल क्रिएट करते हैं, ठीक है जी। यहाँ से रखा और ये एक सर्कल तकरीबन उसी के अंदर अंदर, ठीक है जी। और यहाँ पर कलर हम फ़िलहाल इसका ब्लैक ले लेते हैं एंड then हम यहाँ पर इसको एडजस्ट कर लेते हैं। ये देखें जी, इसको एडजस्ट कर लिया and now we just need to put a frame. So मैं यहाँ पर अपनी इमेज लेके आता हूँ एक। तो ये मेरी फ़ोटो है जी, इसको मैं यहाँ पर यूटिलाइज़ करने वाला हूँ और ऑल्ट का बटन प्रेस करके या राइट क्लिक करके क्रिएट क्लिपिंग मास्क करूँगा इसको, ठीक है जी। Where is create clipping mask, ये रहा, ठीक है। और यहाँ पर मैं इसको एडजस्ट कर रहा हूँ, ये देखें, ठीक है। अब इस फोटो को मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ। ये हमारे पास स्टार्ट वाला आ गया। अभी अगर आप चाहते हैं अपने एलिप्स को, आ, को लगाना चाहते हैं स्ट्रोक वगैरह, तो आप राइट क्लिक करें अपने एलिप्स को, ब्लेंडिंग ऑप्शंस में जाएं और यहाँ पर स्ट्रोक दे दें, ठीक है। स्ट्रोक देंगे हम यहाँ से कलर ब्लैक कर लें, ब्लैक क्योंकि येलो है तो उसके ऊपर ब्लैक अच्छा लगेगा, पीछे भी वाइट है फिर भी अच्छा लगेगा, ठीक है। तो हम यहाँ से स्ट्रोक जो आउटसाइड रख के इसको जो है यहाँ पर तकरीबन हम टेन पिक्सल्स का कर देते हैं और ओके कर देते हैं। अब कंट्रोल टी प्रेस करते हैं और इसको हम छोटा कर लेते हैं। इसी तरीके से इमेज को भी हम साथ थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं ताकि हमारा हेड छुपे ना, ठीक है जी। ये रहा और I think uh, सही लग रहा। We can change the colour according to our need, कि अगर येलो नहीं अच्छा लग रहा तो वो हम चेंज कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल हम कुछ और ऐड करते हैं। सो, यहाँ पर अब हम एक रेक्टेंगल लेके आते हैं और इस जगह पे अपना जो है हम आ, नाम लिखेंगे चैनल का, ठीक है। और हम इसी स्टाइल को आगे लेके चलेंगे, जैसे ये टेढ़ा सा आ रहा है तो कंट्रोल टी प्रेस करते हैं और यहाँ पर कंट्रोल का बटन दबा के हम इसको ये इस तरह की शेप दे देंगे अकॉर्डिंग टू our setting, यानी ये जिस तरह ये एंगल बना हुआ है उसी तरीके से हम यहाँ पर भी एंगल लगाएंगे और अपना जो मेन हेडिंग है वो लिखते हैं, ठीक है ना। सो यहाँ पे लिखेंगे डिज़ाइन, ठीक है। इसको सबसे ऊपर लेके आएंगे, कंट्रोल टी प्रेस किए, इसको हम छोटा कर लेते हैं, ये डिज़ाइन आ गया जी, ठीक है। और थोड़ा सा बड़ा करेंगे ताकि वहाँ तक फिट बैठ जाए। एंड then alt का बटन प्रेस करते हैं, हम कॉपी लेंगे, एकेडमी लिख देंगे यहाँ पर, ठीक है। लें जी, ये Design Academy आ गया। और एक्चुअल में ये टेढ़ा है, टेक्स्ट हम थोड़ा सीधा कर लेते हैं क्योंकि ये इस तरफ एंगल है, ये इस तरफ एंगल है, तो वो सही बैठ नहीं रहा। तो हम यहाँ से गॉथम जो है हमने लिया हुआ है और गॉथम फॉन्ट है, हम बेसिकली गॉथम बोल्ड ही यूज़ करेंगे, ना कि इटैलिक। ये बोल्ड है, ये बुक है और ये रहा ब्लैक, ठीक है जी। आप इस तरह का और भी फॉन्ट यूज़ कर सकते हैं, मॉन्टेसराट है, मेट्रो मेट्रोपोलिस है, ये सारे फॉन्ट्स मिलते जुलते हैं, तो आप इस तरह का यूज़ कर सकते हैं। सो Design Academy का कलर हम कर लेते हैं ब्लैक, ये रहा, ठीक है जी। और इन तीनों को सेलेक्ट करके हम थोड़ा सा ऊपर लेके जाएंगे और यहाँ पर रख के इसको थोड़ी अलाइनमेंट सेट करेंगे according to our given graphics, उसके लिहाज से हमने अलाइनमेंट सेट कर ली। अब जो है हम यहाँ पर वो लिख देते हैं इसकी टैगलाइन के आप ग्राफिक डिज़ाइन के ट्यूटोरियल्स वगैरह देख सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं जी ग्राफिक डिज़ाइन, थोड़ा छोटा कर लेते हैं टेक्स्ट को, यहाँ से हम कर लेते हैं पंद्रह pixel, graphic design tutorials every week, या एवरी डे, वैसे मैं अब रोज़ ही कर रहा हूँ तकरीबन। सो हम यहाँ से ये लिख रहे हैं जी graphic design tutorials every week. Control T करके हम इसको छोटा कर रहे हैं एंड एक ही फॉन्ट में यूज़ कर रहा हूँ। अच्छा ये फॉन्ट हमने यूज़ किया, इसका हम यहाँ से ब्लैक वर्जन की बजाय हम थोड़ा सा गॉथम हम यूज़ करेंगे, आ, लाइट, लाइट कर लें या मीडियम लें जी। ये ये फॉन्ट सिलेक्शन ठीक है, हमने थोड़ा सा इसको बारीक की है, लाइक पहले बोल्ड हम यूज़ कर रहे थे और अब अब हम बोल्ड यूज़ कर रहे हैं। पहले ब्लैक इसका हम वेरिएंट यूज़ कर रहे थे, तो अब हम बोल्ड स्टाइल यूज़ कर रहे हैं। अभी सिर्फ ये टेक्स्ट की जो है रीडेबिलिटी में प्रॉब्लम आ रहा है। अगर हम यहाँ पर एक ब्लैक बॉक्स ऐड कर दें तो क्या सीन बनेगा, या हम वाइट यूज़ कर सकते हैं। ठीक है जी, वाइट हम यहाँ पर रखा और इसके ऊपर जो टेक्स्ट था वो हम ब्लैक कर लेते हैं और अब जो है ये काफ़ी हद तक सेट हो गया। अब इसका भी हम यहाँ से वही करेंगे तरीका, यानी ये जो स्टाइल आ रहा है, और अगर हम थोड़ा सा इसको बढ़ाना चाहें तो इसके बराबर ला के हम कर सकते हैं। ठीक है, ऐसे लें जी। मतलब मैं चाह रहा था कि अगर हम एक लाइन लगाएं यहाँ से, ये देखें तो ये कुछ इस तरीके से यहाँ तक आएगा आपका जो बॉक्स है। ठीक है जी, और ये रही जी आपकी, बराबर कर लिया हमने इस तरफ से और इधर से भी करना है हमने। ठीक है, ये बाहर निकाल लिया, वो वाइट बैकग्राउंड है वहाँ पे हमें फील नहीं आएगी, और यहाँ पर हम इसको इस तरीके से सेट कर लेते हैं। There you go, I think अब सही लग रहा। वैसे ये not bad line वाला सीन वैसे जो है ना बड़ा अच्छा लगा है। सो अगर हम लाइन को सेलेक्ट करके इसी जगह पे परमानेंट फिक्स कर दें और ये एक अच्छा स्टाइल बन जाएगा। और इनकी अलाइनमेंट सेट कर लेते हैं सबको सेलेक्ट करके, यहाँ से चीज़ों को सेलेक्ट करके फ़ोटो को अनसेलेक्ट करेंगे, इसको थोड़ा सा हम करेंगे जी नीचे, और I think हम ग्रुप कर लेते हैं इस सारी चीज़ों को, और हम यहाँ पे लिखते हैं main text graphic design tutorials every week. Yellow वाले बॉक्स को हम उठा के यहाँ पे लेके आते हैं, प्लस हम इसको भी उस लिहाज से एंगल इसका सेट कर लेते हैं। ये रहा जी, एंटर प्रेस करते हैं जी, यहाँ से हमने इसको सेलेक्ट किया और ये रहा जी, यहाँ पे रखते हैं। इस जगह पे हम सोशल मीडिया के आइकन्स लगा सकते हैं, like if you want to put any social media accounts links, तो वो हम इस तरफ ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर हल्के से कर ही देता हूँ। ठीक है जी, तो आइकन फाइंडर डॉट कॉम है जो मैं अक्सर यूज़ करता हूँ आइकन्स के लिए। तो यहाँ से मैं पहले फेसबुक निकालूंगा, इसी तरह फिर हम ट्विटर का निकालते हैं, फिर इंस्टाग्राम का निकालते हैं। और इस जगह पे मैं ज़्यादा एक्टिव हूँ तो ओबियसली जिन जिन जगहों का आप यूज़ करना चाहते हैं उसी स्टाइल के आप आइकन्स यूज़ कर सकते हैं। सो हमारी कलर कॉम्बिनेशन जा रही है white, yellow and black. So I think हमें ब्लैक आइकन्स यूज़ करने चाहिए यहाँ पर। तो मैं डाउनलोड कर रहा हूँ यहाँ पर फेसबुक का गोल वाला आइकन, ठीक है, ठीक है। और इसके अलावा जी हम यहाँ पर ट्विटर का लेके आते हैं, ट्विटर का भी हम गोल वाला ही निकालेंगे, ये देखें, ठीक है जी। और इंस्टाग्राम का अगर गोल वाला मिल जाए तो कमाल ही हो जाएगा। ये रहा, ये पड़ा हुआ, ठीक है जी। हम तीनों निकाल लेते हैं यहाँ पर डाउनलोड पीएनजी। बहुत ज़्यादा हैं ये साइजेस, चार हज़ार छियानवे पिक्सल्स का साइज़ पड़ा हुआ। सो हम टू फिफ्टी सिक्स तक ले जाते हैं, डाउनलोड इन पीएनजी, और यहाँ से इसको भी और इसको भी, ठीक है जी। अब हम चलते हैं Photoshop में और फाइल करते हैं एम्बेड। फाइल के मेन्यू में प्लेस एम्बेडेड, और यहाँ पर हमारे पास ये तीनों आइकन जो हैं बारी बारी हम इसको ले आते हैं। फाइल के मेन्यू में जाएंगे, प्लेस एम्बेडेड, और यहाँ से ये, ठीक है, और फाइल के मेन्यू में प्लेस एम्बेडेड, और यहाँ से फेसबुक आइकन लें जी। ये तीनों आ गए हैं, इसको तीनों को सेलेक्ट कर लें यहाँ से क्लिक करके, शिफ्ट का बटन प्रेस करते हुए ये, और यहाँ से हम इसको ड्रैग कर देंगे। जूम कर लेते हैं जी, कंट्रोल टी प्रेस करेंगे, क्योंकि तीनों 256 पिक्सल्स के थे इसलिए बराबर है इनकी विड्थ और हाइट। तो अब ये हमारे लिए आसान हो गया कि हम तीनों को सिलेक्ट करके कंट्रोल टी करके इनका साइज़ जो है हम बराबर से छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो हम इसको यहाँ पर रखा है। ये हमारे पास सोशल मीडिया के आइकन्स भी सेट हो गए हैं। If you want to set alignment you can do always, जब भी आपको लगे कि ये कुछ प्रॉब्लम कर रहा है। इसके बाद हम कुछ और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, like if you want to put some Memphis art, तो आप फ्री पिक से डाउनलोड कर सकते हैं। ख़ुद से बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। तो ये मैंने कुछ और चीज़ें ऐड करके एडिशनली कुछ इस तरह का मैंने लुक दे दिया है। And if you want to add a gradient, वो भी हम ऐड कर सकते हैं। आप सेलेक्ट कर लें, अपने बैकग्राउंड को राइट क्लिक करें, ब्लेंडिंग ऑप्शंस में जाएं। अब यहाँ पर हमारे पास कलर ग्रेडियंट है, कलर ओवरले, यहाँ से बेसिक्स में जाएंगे और ये वाला ब्लैक एंड वाइट हम सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, ये वाला। और यहाँ से हम कलर बर्न करेंगे, ये देखिए नीचे से, ऊपर से करना है तो रिवर्स कर देंगे, और ऊपर से I think सही लग रहा है। इसको हम ओपेसिटी कम करेंगे, आ, ये देखें, और यहाँ से स्केल जो है इसका और कम कर देते हैं, और क्लिक और ड्रैग करके हम थोड़ा सा ऊपर करेंगे और ओके प्रेस कर देंगे, ठीक है जी। मज़ीद इसके कलर को अगर आपने शार्प करना है तो वो भी हम कर सकते हैं, यहाँ से हंड्रेड और यहाँ से ट्वेंटी। अब ये देखें, अब सही लग रहा है। और यही कलर हम यहाँ पर भी लगा के ट्वेंटी ज़ीरो और ये कलर जो है हम यहाँ पे पुट करेंगे, बाकी जहाँ जहाँ पे आपने येलो यूज़ किया हुआ, ठीक है जी। अब हमारा तकरीबन बैनर है रेडी और इसको अब दोबारा कर लेते हैं रीसाइज़। सो इमेज के मेन्यू में जाएंगे, कैनवस साइज़ के ऊपर क्लिक करते हैं और नीचे वाला जो हाइट है वो आपने वन फोर फोर ज़ीरो कर देनी है दोबारा से और ओके प्रेस कर देते हैं, ठीक है। अब ये जो नीचे सबसे ज़्यादा है आपके पास लेयर वन, इसके ऊपर हमने सॉलिड कलर ऐड कर दें वाइट, ये जो भी कलर करना है आपने वो कर सकते हैं। अब हम अपनी फ़ाइल सेव करते हैं, फ़ाइल सेव ए कॉपी, और यहाँ पर हम इसको पीएनजी को ही सेव कर लेते हैं। सेव के मेन्यू में जाएंगे और ओके प्रेस करेंगे और अपने चैनल पे चलते हैं जहाँ पर कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ये चेंज का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे, हम ये और ये देखें, ठीक है, ये आपके पास वही आ गया व्यूएबल ऑन टीवी, ये पूरा दिखेगा, व्यू ऑन डेस्कटॉप ऐसा दिखेगा, व्यू ऑन ऑल डिवाइसेस ऐसा दिखेगा। सो डन करेंगे जब तो ये हमारे चैनल पे लग जाएगा, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं नहीं लगाना चाहता। तो यही थी जी आज की वीडियो जिसमें हमने सीखा कि बैनर कैसे डिज़ाइन करते हैं आसानी से। साइज़ ये होता है और इसी तरीके से आप जो हैं अपने चैनल्स के लिए यूट्यूब का बैनर डिज़ाइन कर सकते हैं और कस्टमर्स के लिए भी कर सकते हैं। ये बिल्कुल बेसिक डिज़ाइन था, हम इससे भी ज़्यादा सुपर किस्म के क्रिएट कर सकते हैं। सो कमेंट्स में बताएं कि ये वीडियो कैसी लगी and don't forget to like this video, share this video, और अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन के बेल आइकन को ऑन कर लें। Thank you so much for watching this video. Take care. अल्लाह हाफिज़।